नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Hindi Tricks and Masti, मैं हूं कुमार चौधरी। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं pan card की रिसीविंग यानी कि पर्ची से अपने मोबाइल या कंप्यूटर पे online या कैसे पता करें कि आपका pan card bana hai या नहीं बना है, और यदि pan card बन चुका है तो कौन सी तारीख को बना है, और पैन कार्ड ऑफिस से आपका pan card कौन सी तारीख को वहां से स्पीड पोस्ट के द्वारा भेजा जा चुका है, और स्पीड पोस्ट से यदि भेजा जा चुका है तो वो अभी कौन सी जगह पे है, कहाँ पे कौन सी पोस्ट ऑफिस तक अभी तक पहुँचा है, इन सभी की पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो में अंत तक बने रहें और यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन कर लें ताकि इसी तरह की और भी महत्वपूर्ण वीडियो को सबसे पहले आप देख पाएँ। दोस्तों, pan card बनाने की दो कंपनियां हैं, यूटीआई और Nsdl। यदि आपने अपना pan card बनाया है या फिर कहीं से बनवाया है तो आपका भी pan card इन्हीं दोनों कंपनियों में से किसी एक कंपनी के द्वारा बना होगा। तो आइए सबसे पहले यह जानते हैं कि आप यह कैसे जानें कि आपका pan card कौन सी कंपनी से बना है। दोस्तों, इसे जानने का सबसे आसान तरीका है, आप अपने पैन कार्ड की रिसीविंग कॉपी को देखें, उसमें आपका एप्लीकेशन या कूपन नंबर जो भी है उसका स्टार्टिंग लेटर यदि यू है तो समझ जाइए आपका पैन कार्ड यूटीआई के माध्यम से बना है। और नीचे में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं utiitsl आपको नीचे में लिखा हुआ मिल जाएगा, या फिर इसकी वेबसाइट यहाँ पे दिख जाएगी W W W dot U T I I T S L dot com. तो समझ जाइए आपका पैन कार्ड यूटीआई के माध्यम से बना है। और यदि आपका पैन कार्ड Nsdl के माध्यम से बना है तो उसकी रिसीविंग कॉपी में आपका यहाँ पे जो एक्नॉलेजमेंट नंबर है उसमें देखिए यहाँ शुरू में फर्स्ट लेटर एन है, उसके बाद जो भी आपका एक्नॉलेजमेंट नंबर है वो है। तो यदि शुरू का लेटर एन है तो समझ जाइए आपका Nsdl से pan card बनाया गया। और इसके नीचे आपको यहाँ पे Nsdl लिखा हुआ मिल जाएगा, तो समझ जाइए आपका पैन कार्ड Nsdl के माध्यम से बना है। तो आइए अब आगे में जानते हैं कि इन दोनों कंपनियों के पैन कार्ड को अपने मोबाइल से आप online कैसे चेक कर सकें कि आपका pan card bana hai या नहीं बना है। तो सबसे पहले यूटीआई की वेबसाइट पे चलते हैं, जहां से आप अपने यूटीआई की पैन कार्ड को चेक कर सकते हैं। दोस्तों, यहां मैं जो भी वेबसाइट का यूज कर रहा हूं उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, आप वहां से क्लिक करके डायरेक्ट उस वेबसाइट पे आ सकते हैं। यूटीआई की वेबसाइट पे आने के बाद वेबसाइट का इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखेगा। ऊपर में आपको यूटीआई के लोगो दिख जाएगा और यहाँ पे आपको एप्लीकेशन या फिर कूपन नंबर डालने का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें शुरू का यू आपका लिखा हुआ रहेगा, उसके बाद आपका जो भी लेटर है, जो भी नंबर है उसे आपको यहाँ पे डालना है। और सेकंड नंबर वाले ऑप्शन पैन नंबर का है, तो पैन कार्ड अभी आपका है नहीं, आपने पैन कार्ड बनवाया है और उसे चेक करना चाह रहे हैं तो इसे आप ब्लैंक छोड़ दें। उसके बाद नीचे में डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन आएगा। इस डेट ऑफ बर्थ वाले ऑप्शन में आपको वही डेट ऑफ बर्थ पूरा डालना है जो आपकी पैन की रिसीविंग कॉपी में है। और उसके बाद नीचे में यहाँ जो कैप्चा आपको दिख रहा है उसे यहाँ पे डालना है और फिर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिससे अगला पेज खुलेगी, उसमें आपकी पूरी डिटेल यहाँ से दिख जाएगी। यहाँ सबसे ऊपर में आपका एप्लीकेशन नंबर दिखेगा, उसके बाद एप्लीकेशन टाइप में दिखेगा आप कौन सी पैन कार्ड बनाए हैं, नया बनाए हैं या करेक्शन कराएं, कौन सी फॉर्म भरे हैं। तो फॉर्म 49 नया का फॉर्म है तो यहाँ से दिख रहा है। उसके बाद एप्लीकेंट नाम में आपके फर्स्ट नेम और लास्ट नेम के फर्स्ट लेटर आपको दिखाई देगा और उसके नीचे आपका स्टेटस में आपका स्टेटस दिखेगा कि आपका पैन कार्ड बना है या नहीं बना है। तो ये वाली स्टेटस में यहाँ पे बता रहा है कि इसका पैन कार्ड सक्सेसफुली बन गया है। और यहाँ पे देखिए 22/8/2022 को इसका पैन कार्ड स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेज दिया गया है। और your e PAN card has been sent successfully your registered email ID में 20/8/2022 को भेजा जा चुका है। और नीचे में आपका पैन नंबर के शुरू तथा आखिरी के दो दो नंबर दिखाई देगा और बीच के नंबर आपको नहीं दिखाई देगा। और सबसे नीचे में आपका रीजन दिखाई देगा, आप कौन से क्षेत्र से आते हैं वो आपका दिखाई देगा। दोस्तों यह तो हुई यूटीआई की पैन स्टेटस चेक करने का तरीका। और अब जानते हैं Nsdl की पैन कार्ड की स्टेटस चेक कैसे करें। उसके बाद जानेंगे कि आपका पैन कार्ड को ट्रैक कैसे करें कि आपका पैन कार्ड अभी कहां तक आया है। तो आइए चलते हैं Nsdl की पैन कार्ड स्टेटस चेक करने की वेबसाइट पे, जिसका इंटरफेस इस टाइप का दिखेगा। ऊपर में आपको Nsdl का लोगो मिल जाएगा और उसके नीचे में एप्लीकेशन टाइप में आपको सेलेक्ट का ऑप्शन मिलेगा। उसमें आपको दो ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप पैन न्यू वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें और नीचे में आपका एक्नॉलेजमेंट नंबर डालने का ऑप्शन आएगा। उसमें आपका शुरू में एन लिखा हुआ आएगा, उसके बाद जो भी नंबर है उसे आप यहाँ पे डालें और उसके बाद उसके नीचे में आपको कैप्चा मिलेगा जिसे यहाँ पे डाल लें और फिर सबमिट बटन पर क्लिक करें, जिसके बाद इसके स्टेटस की पेज खुल जाएगी और ऊपर में आपका एक्नॉलेजमेंट नंबर मिलेगा। उसके बाद आपका नेम में आपका शुरू के कुछ अक्षर दिखाई देगा और आखिरी के कुछ अक्षर दिखाई देगा। उसके बाद आपका कैटेगरी में आपको बताया जाएगा यहाँ से कि आपका पैन कार्ड कब डिस्पैच हुआ है। यहाँ देखिए 15 अक्टूबर 2022 आ रहा है स्पीड पोस्ट के माध्यम से और उसका नंबर भी आपको यहाँ पे दिया हुआ है, जिसका यूज करके स्पीड पोस्ट की स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं, जिसे हम थोड़ी ही देर में जानने वाले हैं। और उसके नीचे आपको पैन नंबर का शुरू तथा आखिरी के दो दो अंक आपको दिखाई देगा। दोस्तों इस वेबसाइट का भी लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और इसे ट्रैक करने की वेबसाइट का भी लिंक आपको नीचे में मिल जाएगा।
तो आइए अब इसे ट्रैक करना सीखते हैं। तो सबसे पहले यूटीआई वाले वेबसाइट पर चलते हैं और यहाँ से आप देखिए ये जो कॉन्साइनमेंट नंबर आपका दिया हुआ है आर एम से शुरू है और I N से ख़त्म है। इसे यहाँ से यहाँ सेलेक्ट करके कॉपी कर लेना है और उसके बाद इंडिया पोस्ट की ट्रैक कंसाइनमेंट की वेबसाइट पे आना है, जिसका लिंक वीडियो के नीचे आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे कंसाइनमेंट नंबर वाले ऑप्शन में वही नंबर को पेस्ट कर देना है और यहाँ पे जो कैप्चा आ रहा है उसे सॉल्व करके आपको यहाँ पे डाल के सर्च पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद थोड़ा वेट करें और नीचे में आपकी पूरी डिटेल आ जाएगी पैन कार्ड से रिलेटेड कि आपका पैन कार्ड कब बुक हुआ है और कौन-कौन सी लोकेशन तक कौन-कौन सी तारीख को आया है और, और कब आपका डिलीवर हुआ है इत्यादि डिटेल आप यहाँ से देख सकते हैं। सेम इसी तरह की प्रोसेस आपको दोबारा Nsdl की पैन स्टेटस को ट्रैक करने के लिए करना है। इसके लिए आपको यहाँ पे जो नंबर मिल रहा है उसे कॉपी करना है और फिर दोबारा आपको इंडिया पोस्ट की वेबसाइट पे आना है और वहाँ पे कॉन्साइनमेंट नंबर वाले ऑप्शन में उस नंबर को पेस्ट कर देना है और यहाँ जो कैप्चा आ रहा है उसे सॉल्व करके सर्च कर देना है। जिसके बाद आप अपने पैन कार्ड के ट्रैक स्टेटस को चेक कर सकते हैं और ट्रैक कर सकते हैं कि अभी आपका पैन कार्ड कहाँ तक आया हुआ है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको यह वीडियो, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी आपको सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि मैं इसी तरह की और भी अन्य महत्वपूर्ण वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। तो वीडियो को पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में। आपका दिन मंगलमय हो।